नमस्तो दोस्तों मैं आप अंकाज जैस्वाल मैं आप सभी फैन्स को रफम करना चाहूंगा जो भी स्टूरंस का ग्रैटिवेशन अप्रेट हो चुका है और उन्होंने अपना थर्ड येर जो है वह पास आउट कर लिया है और सक्सेस्फुरी ग्रैटिवेशन अप्रेट हो यह 6500 तो मॉर देन उससे ज्यादा जो वैकेंसिया वह रिलीज की गई है और आई बीपेस रिक्रोटमेंट जो करती है उसके अंदर स्टेट बैंक आफ इंडिया को छोड़ कर उसको हटा कर इंडिया की जित्ते भी नेशनल लाइस बैंक है जैसे की एक्जांपल के तरह पर बात करेंगे बैंक आप बरोडा पंजाब नेशनल बैंक बैंक आफ इंडिया और भी बहुत स्थारी जो बैंक है वो नेशनल बैंक है इंडिया के अंदर और गवर्मेंट आफ इंडिया उसका जो कंट्रोल है अपने पास रखती है तो क्लरक की जो पोस्ट है उसके लिए जो वैकंसी है वह रिली चीगही है लगपक 6500 से भी ज्यादा जो वैकंसी है वह रिलीच की गई है इस पोस्ट के लिए अगर आपको एपलाई करना है तो सबसे पहले आपको एक्जाम क्लियर करनी होती है और दो एक्जाम लिजाती है एक एक्जाम होती है प्रिलेम्स की और दूसरी एक्जाम होती है मेन एक्जाम इसके जो एपलिकेशन फॉर्म है एपलाई करने के वह स्टा प्रृप्रेशन कराते हैं गौवर्मेंट के एक्सपर्ट करेंगें और साथी छाथी में प्रीलिम्स एक्जाम और में एक्जाम की तयारी किस तरह करनी हैं और आप किस तरह से जैपके संब अपको बताया जाएगा क्लर्क की जो पोजिशन के लिए जो वैकेंसी आई होई है लगबग 6500 उसके लिए यह जो गाइडलाइन सेशन और सेमिनार है वह और बिल्कुल फ्री ओफ कोस्ट है मैं आप सभी को पता दू कि 15 जूलाइक को यह जो सेमिनार है वह और गिनाइज किया गया है फ्रते गंज एक्जाम साला इंस्टिटूट जो की बिल्कुल 76 मॉल के बाजू में धर रोयल प्लाजा कॉंप्लेक्स है वहाँ पर फर्स्ट फ्लॉर पर आया हुआ है पंदरा जूलाइक को इस सेमिनार को और इसका टाइमिनार का सुबह 8 बज़े से लेकर 10 बज़े तक इसके लिए अगर जो भी स्टूरंस आना चाहते हैं और एप्लाइ करना चाहते हैं गवर्मेंट बैंक जॉप्स के लिए तो वह सभी लोग आ सकते हैं कोई भी चार्जिस सेमिनार अटेंड करने के लिए और आने के लिए रग..? बैक मेरे श्काराम के लिक जासे आप खुप लोगे तो उसमें ताइमिंग के अलग लग सार्ट सौ फोरट भी यह होंगे लेकिन ताइमिंग आच से 10 से आपको 8 से 1 आए 10 का जो सविलेक बाएगग और पंदरा सुला आमस्टे